Hello viewers, welcome to my channel. Today we are going to discuss 11th class physics chapter number 1. उसमें हमने फर्स्ट पार्ट कवर किया है, उससे नेक्स्ट सेकंड पार्ट में अभी हम करेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है आपका fundamental forces. तो fundamental forces में हम एक बार कवर करते हैं कि नेचर के अंदर जो भी आपके बेसिक्स फोर्स हैं जो प्रेजेंट हैं उनमें क्या-क्या रिलेशन है, कौन से कौन से टाइप के आपके फोर्सेस हैं, हम वो कवर करेंगे अभी। तो उसके लिए अभी शुरू करते हैं। सबसे पहला है आपका ग्रेविटेशनल फोर्स। सबसे पहला है ग्रेविटेशनल फोर्स। जैसा कि आपको पता है, ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स होता है ये होता है, अ, हेवनली ऑब्जेक्ट के बीच में। वैसे ये जनरली हर जगह अप्लाई होता है, लेकिन हम बोलते हैं it is the force, it is the force which acts between the bodies by virtue of their masses, by virtue of their masses. यानी कि जो ऑब्जेक्ट हैं उनके मासेस की वजह से ये अप्लाई होता है, तो इसीलिए हम बोलते हैं। इसके लिए जैसे हमने फॉर्मूला किया था कि, अ, फर्स्ट पॉइंट में हमने बोला था F is directly proportional to the product of masses और F is inversely proportional to the square of distance between them. फिर हमने इन दोनों को इकट्ठा किया तो F is proportional to M one M two upon R square. फिर यहाँ से हमने प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाया और एक कांस्टेंट लगाया capital G, M one M two upon R square. ये हम पहले भी कर चुके हैं, तो बेसिक है बिल्कुल। तो हमारे पास ये फॉर्मूला आता है, जी इज ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। ठीक है, अभी हम क्या करेंगे, अभी तो ये जैसे इतना तो हमने पहले कर रखा है, अभी हम पढ़ेंगे इसकी प्रॉपर्टीज़। तो बात करते हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ ग्रेविटेशनल फोर्स की। प्रॉपर्टीज़ इंपॉर्टेंट हैं, तो वो एक बार आप ध्यान रखना। सबसे पहला पॉइंट है इसमें प्रॉपर्टीज़ में हम बोलेंगे ये जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स होता है ये हमेशा क्या होता है, attractive. It is always attractive in nature, it is always attractive in nature, हम ऐसा बोलते हैं। सेकेंड प्रॉपर्टी की अगर हम बात करें तो हमने बोल दिया ये मास डिपेंडेंट है, मास डिपेंडेंट, हम ऐसा बोलेंगे कि मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। थर्ड पॉइंट में हम बोलेंगे it, it obey, it obeys inverse square law, inverse square law बोला ना हमने, F is inversely proportional to, ये जो पॉइंट पढ़ा था हमने, F is inversely proportional to the square of distance between them, तो इसी को हम बोलते हैं inverse square law. Next property हम बोलेंगे it does not depend upon medium, it does not <coughs> depends upon medium. Next बोलेंगे हम ये जो फोर्स होता है ये कंजर्वेटिव होता है, कंजर्वेटिव फोर्स। कंजर्वेटिव का मतलब होता है आपका पाथ इंडिपेंडेंट, यानी कि ऐसा फोर्स जो पाथ पे डिपेंड ना करे, पाथ इंडिपेंडेंट। फ्रिक्शन होता है वो पाथ पे डिपेंड करता है, ये आपका पाथ इंडिपेंडेंट है। और एक पॉइंट इसमें और बोलेंगे हम, it is central force. Central force, central force का मतलब क्या है, जो आप हैवी बॉडी लोगे, जिस भी बॉडी को आप कंसिडर करोगे, जिनके बीच में भी फोर्स आप कैलकुलेट कर रहे हो, ये जो डिस्टेंस लिया जाता है ना वो उन ऑब्जेक्ट के सेंटर से लिया जाएगा हमेशा। ये क्या होगा, उन ऑब्जेक्ट के सेंटर से ही लिया जाएगा हमेशा, ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा एक और चीज़, अभी जैसे ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है, अगर मान लिया दो ऑब्जेक्ट के बीच में लग रहा है, अगर साथ में कोई तीसरा ऑब्जेक्ट प्रेजेंट हो तो उसकी प्रेजेंस का कोई फ़र्क नहीं पड़ता दो बॉडीज़ के बीच में। दैट मीन्स हम क्या बोलेंगे, <coughs> force between two bodies, force between two masses बोल दो, does not depend upon, does not depend upon presence, presence of other masses. इस तरीके से हम बोल सकते हैं। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं आपके ग्रेविटेशनल फोर्स की, इनको एक बार चेक करना। नेक्स्ट फोर्स करते हैं। नेक्स्ट है आपका electromagnetic force. Electromagnetic force, electrostatic force भी बोलते हैं, लेकिन हमने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक क्यों बोला है? जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक जब बोलते हैं तो होता है जब पार्टिकल्स रेस्ट में हो, चार्ज पार्टिकल जब रेस्ट पोजीशन में हो, और मैग्नेटिक तब होता है जब वो मोशन में आ जाते हैं। मोशन की वजह से करंट आएगा, फिर मैग्नेटिज्म आएगा। तो इस तरीके से हम क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। तो हम क्या बोलेंगे, these are the forces which is present between two charged particle. Charged particle के बीच में जो ये फोर्स अप्लाई होता है इसको हम बोलते हैं <laughs> इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। यहाँ से क्या आता है, F is equal to, ये वही कंसेप्ट आपका, F is directly proportional to the product of charges. Charge को हम क्यू से डिनोट करते हैं। और सेकेंड पॉइंट में आएगा F is inversely proportional to R square. R क्या है, इन चार्जेस के बीच का डिस्टेंस। इकट्ठा करें तो आएगा F is directly proportional to Q one Q two upon R square. और प्रोपोर्शनलिटी को अगर हटाएँ तो एक कांस्टेंट लगाते हैं K, Q one Q two upon R square. ये होता है, ये आपका F is equal to K Q one Q two upon R square. K क्या है आपका, इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट। और ये जो ला दिया था ये एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था कूलम। कूलम ने इसको वेरीफाई करके दिया था। ठीक है, अब इसकी प्रॉपर्टीज़ पढ़ते हैं। हमारे लिए यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ इंपॉर्टेंट है। तो प्रॉपर्टीज़ में सबसे पहला आपको जो पॉइंट आएगा वो क्या है, <coughs> ये जो फोर्स होते हैं ये आपके it can be attractive अट्रैक्टिव और रिपल्सिव। ये आपके दोनों तरीके का फोर्स हो सकता है, अट्रैक्टिव भी हो सकता है और रिपल्सिव। अट्रैक्टिव कब होता है? जब ये जो चार्ज है ना ये अपोजिट हो, जैसे मान लिया एक पॉजिटिव हो एक नेगेटिव हो तो तो अट्रैक्टिव होता है। अगर दोनों सेम टाइप के हो ना, जैसे दोनों नेगेटिव हैं या दोनों पॉजिटिव हैं, तो इनके बीच का जो फोर्स होगा वो रिपल्सिव टाइप का होगा। एक पॉइंट तो ये। दूसरा पॉइंट आप इसमें बोल सकते हो, it is also central force, यानी कि सेंटर से ही अप्लाई होगा, सेंट्रल फोर्स। फिर हम इसमें बोलते हैं it obeys inverse square law, it obeys inverse square law, ऐसा करके। फिर हम नेक्स्ट बोलेंगे <coughs> फोर्स इज या force between two charge particle does not depend upon, does not depends upon the presence of other charge, presence of other charges. इस तरीके से आप बोल सकते हो। फिर नेक्स्ट बोलेंगे कंजर्वेटिव होता है ये भी, कंजर्वेटिव इन नेचर। अच्छा, सेकंड बोलेंगे long range force, long range force और does not require any medium, does not require medium, यानी कि कोई भी मीडियम हो ये फोर्स अप्लाई होता है, थोड़ी बहुत वैल्यू चेंज हो सकती है लेकिन फोर्स अप्लाई होता है। और <coughs> यहाँ पे अगर हम कंपैरिजन करें तो देखो एक चीज़, जो ग्रेविटेशनल फोर्स था ना वो वीकेस्ट फोर्स माना जाता है नेचर में, सबसे वीक फोर्स है वो। तो ये जो आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है, ये आपका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है वो ten raise to power thirty six times स्ट्रोंगर होता है, stronger than gravitational force, gravitational force. तो ये काफ़ी पावरफुल होता है ग्रेविटेशनल के कंपैरिजन में। नेक्स्ट है आपका थर्ड टाइप का weak nuclear force. Weak nuclear force ये क्या होता है, जैसे मान लिया हम बोल दें ये फोर्स होता है जो अपीयर होता है, मतलब जो अप्लाई होता है किस कब, एलिमेंट्री पार्टिकल्स के बीच में। और वो एलिमेंट्री पार्टिकल्स कब, जो न्यूक्लियर प्रोसेस होता है ना, न्यूक्लियर प्रोसेस, उनके बीच में, न्यूक्लियर प्रोसेस से जब भी कोई एलिमेंट्री पार्टिकल रिलीज होते हैं तो उनके बीच में ये फोर्स अप्लाई होता है। जैसे हम बात करें, हम बात करें, अ, <coughs> न्यूक्लियस में की बात करें तो एक प्रोसेस होता है बीटा डिके, जिसको हम बोलते हैं बीटा डिके। तो अगर हम बीटा डिके की बात करें, इसका मतलब क्या होता है, जो आपका रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है, रेडियो एक्टिव एलिमेंट होता है जो कंटिन्यूअस रेडिएशन एमिट करता रहता है, तो यहाँ से तीन टाइप की रेज निकलती हैं, एक अल्फ़ा, एक बीटा और एक गामा। तो इसको हम बोलते हैं alpha decay, beta decay, gamma decay. तो ये क्या होता है वीक न्यूक्लियर फोर्स, जब मान लिया बीटा डिके होता है ना, तो बीटा डिके में क्या होता है, बीटा डिके में दो पार्टिकल एक साथ निकलते हैं। एक पार्टिकल होता है आपका इलेक्ट्रॉन, एक तो पार्टिकल होता है इलेक्ट्रॉन और एक पार्टिकल, इलेक्ट्रॉन तो हो गया चार्ज्ड पार्टिकल, और एक होता है अनचार्ज्ड पार्टिकल, उसको हम बोलते हैं न्यूट्रिनो, उसको हम बोलते हैं न्यूट्रिनो। ये दो पार्टिकल रिलीज होते हैं एक साथ, इन्हीं को हम एलिमेंट्री पार्टिकल बोलते हैं। तो जब ये एक साथ रिलीज होते हैं तो इनके बीच में जो फोर्स अप्लाई होता है, ये जो आपस में एक दूसरे के साथ अटैच होते हैं, उस फोर्स को हम बोलते हैं वीक न्यूक्लियर फोर्स। ये जो फोर्स है इन दोनों के बीच में, इसको हम क्या बोलते हैं, वीक न्यूक्लियर फोर्स। तो सिंपल हम क्या बोलेंगे, इसकी प्रॉपर्टीज़ में अगर हम ऐड करें बातें, तो प्रॉपर्टीज़ में हम क्या बोलेंगे, एक तो क्या है ये, ये जो आपके फोर्सेस हैं ये हमेशा शॉर्ट रेंज फोर्सेस होते हैं। शॉर्ट रेंज, शॉर्ट रेंज में हम सिर्फ इतना ही बोलते हैं, जैसे nuclear size, nuclear size, nuclear size में क्या बोलते हैं हम, ये होता है ten raise to power minus fifteen metre. इसी रेंज में अप्लाई होते हैं ये जो फोर्स होते हैं आपके मेन। दूसरा इसकी बेसिक जो प्रॉपर्टी है वो है ये जो these are Ten raise to power twenty five times stronger than gravitational force. जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसके मुकाबले ten raise to power twenty five times stronger होते हैं। इसकी और प्रॉपर्टी अभी जैसे साइंटिस्ट इसके ऊपर काम कर रहे हैं तो उसको चेक करते हैं बाद में, अभी इतना ही पता है इसके बारे में। नेक्स्ट आपका फोर्स है strong nuclear force. Strong nuclear force, देखो बेसिकली क्या होता है, ये जो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स होता है ये प्रेजेंट होता है, जैसे न्यूक्लियस है आपका, जैसे हम बोल दें एक एटम है, एटम के अंदर एक मान लिया ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में क्या होते हैं आपके प्रोटॉन होते हैं और न्यूट्रॉन होते हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूट्रॉन चार्ज लेस होता है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को न्यूक्लियस के अंदर बाउंड करने के लिए जो फोर्स चाहिए वो होता है आपका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। <clears throat> यानी कि it is the force present between nucleus which bind the proton and neutrons in the nucleus. ये फोर्स होता है आपका स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स। तो सिंपल क्या है, इसकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उसमें अगर हम बात करें, प्रॉपर्टीज़ की अगर हम बात करें तो प्रॉपर्टीज़ में सबसे बेसिक है एक तो ये, ये है strongest force, strongest force in nature, सबसे स्ट्रॉन्ग है ये। ये होता है it is ten raise to power thirty eight times stronger than gravitational force. Gravitational force से ten raise to power thirty eight times stronger होता है। अच्छा, नॉन सेंट्रल होता है, नॉन सेंट्रल और नो नॉन कंजर्वेटिव, ये पाथ पे डिपेंड करता है, ठीक है, नॉन सेंट्रल होता है। अच्छा एक और चीज़, does not obey inverse square law, ये टू पावर से ज़्यादा पे डिपेंड करता है। एक इसमें और बात करें, ये जैसे आपका जो होता है वैसे तो ये अट्रैक्टिव होता है, इट इज़ अट्रैक्टिव। जैसे नॉर्मल जो प्रेजेंस होती है ना पार्टिकल की, तो ये अट्रैक्टिव होता है क्योंकि ये बाउंड करके रखता है, बट बिकम्स रिपल्सिव। रिपल्सिव कब हो जाता है? If distance between the particles reduced to 0.5 fermi बोलते हैं, ten raise to power minus fifteen metre fermi, ठीक है। <clears throat> तो जब इतना आपका डिस्टेंस हो जाता है ना, यानी कि इससे कम डिस्टेंस होगा ना तो तो रिपल्सिव हो जाएगा, लेकिन इससे ज़्यादा डिस्टेंस होगा तो ये अट्रैक्टिव रहता है। अच्छा, न्यूक्लियर रेंज फोर्स होता है, यानी कि शॉर्ट ही फोर्स, शॉर्ट रेंज फोर्स बोलते हैं, न्यूक्लियर रेंज फोर्स आप ऐसा बोल सकते हो। ये कैसा है? न्यूक्लियर रेंज फोर्स होता है। तो ये कुछ बेसिक सी प्रॉपर्टी है आपकी स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स की। चलो इससे आगे है आपके conservation ऑफ लॉ, वो और एक बार चेक करते हैं। ये टॉपिक है आपका law of conservation. Conservation law में आप बेसिकली हम फॉलो करते हैं वो जैसे अभी चार लॉ होते हैं, जैसे हम बोलते हैं लॉ ऑफ conservation ऑफ, एक तो बोलते हैं एनर्जी, यानी कि हम बोलेंगे सिंपल यहाँ से मैं यहाँ लिख देता हूँ law of conservation of energy, फिर एनर्जी की जगह फिर एक आएगा चार्ज, फिर इसकी जगह आएगा एक लीनियर मोमेंटम और एक आएगा फिर एंगुलर मोमेंटम। पहले एक होता था मास का, law of conservation of mass, लेकिन ये बाद में ये <coughs> ख़त्म हो गया था। आइंस्टीन ने, अ, 1905 में, अ, 1905 में आइंस्टीन ने एक इक्वेशन दी थी E is equal to M C square. उसके बाद से ये <coughs> ख़त्म कर दिया था, यानी कि ये थ्योरी हमने चेंज कर दी थी। तो देखो इसमें सब में सिंपल सी बातें होती हैं सभी में। Law of conservation, law of conservation का मतलब क्या होता है कि कोई भी चीज़ हमेशा कंजर्व्ड होती है। कंजर्व्ड का मतलब होती है फिक्स, टोटल अमाउंट जो है वो फिक्स कर दिया हमने, वो चेंज नहीं हो रहा किसी भी आइसोलेटेड सिस्टम का।
तो हम क्या बोलेंगे, अगर मान लिया conservation ऑफ एनर्जी की बात करें तो क्या बोलेंगे, the total energy of an isolated system is always constant. या फिर सिंपल हम बोल सकते हैं energy can neither be created nor be destroyed, it can be change from one form to another form. ये तो है conservation ऑफ एनर्जी। ऐसा ही हम बात करेंगे conservation of charge. <coughs> The total charge of an isolated system is always conservative या कांस्टेंट। या फिर हम बोलेंगे charge can neither be created nor be destroyed but it can be transfer from one atom to another atom. ये चार्ज का conservation ऑफ लॉ है। फिर हम बात करते हैं लीनियर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम होता है P, P is equal to M V, P is equal to M E, यानी कि it is the product of mass and velocity, ऐसे करके हम बोलते हैं। तो यहाँ पे हम क्या बोलेंगे, <coughs> the total linear momentum, the total momentum of an isolated system is always constant. Angular momentum होता है L, L is equal to I omega. I हो जाता है मास की जगह आ जाता है इनर्शिया एंगुलर मोशन के लिए, और वेलोसिटी की जगह आ जाती है एंगुलर वेलोसिटी। एल होता है आपका एंगुलर मोमेंटम। तो इसमें भी हम सेम यही बोलते हैं कि टोटल अगर मान लिया एक्सटर्नल फोर्स, किसी को एक्सटर्नल फोर्स नहीं, यहाँ पे हम बोलेंगे एक्सटर्नल टॉर्क, क्योंकि एंगुलर फोर्स जो होता है उसको टॉर्क बोला जाता है। तो अगर हम एक्सटर्नल टॉर्क अप्लाई ना करें तो जो टोटल एंगुलर मोमेंटम है किसी भी सिस्टम का वो कांस्टेंट होता है। तो सभी में एक ही थ्योरी है वही कि टोटल जो है क्वांटिटी वो कांस्टेंट रहेगी। इस तरीके से हम इसको डील करते हैं। तो ये था आपका, अ, conservation ऑफ लॉज। तो <coughs> यहाँ तक हमने आज जो कवर किया है इसमें आपका जो चैप्टर नंबर वन है वो कवर हो जाता है सारा। तो इसमें बेसिक्स था बिल्कुल, ये आप पहले भी कर चुके हो। आगे सेकेंड चैप्टर में हम स्टार्ट करेंगे इलेवेंथ के टॉपिक्स। और <laughs> अभी तक यहाँ तक किसी टॉपिक में आपको कोई डाउट है तो उसको एक बार कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, मैं इसको क्लियर करूँगा। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक आप एंजॉय करें। Thanks for watching my video. Thank you.
Subscribe for more videos.